जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्च माह के दो दिन, 13 मार्च और 12 मार्च के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होगा और उसका प्रभाव आपके जीवन के क्षेत्रों पर कैसा होगा, आपकी शिक्षा कैसी रहेगी, आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा, स्वास्थ्य कैसा, करियर, नौकरी, बिजनेस, सभी के बारे में हम विस्तार से जानेंगे। तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें, इससे हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेगी। तो चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, नक्षत्र होंगे, योग क्या बनेंगे। 12 मार्च की बात करते हैं। कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि है सुबह ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट तक, उसके बाद चतुर्थी लग जाएगी। इस दिन चित्रा नक्षत्र है, ध्रुव नाम का योग बन रहा है, ये गुरुवार का दिन है। सूर्य कुंभ राशि में है और चंद्रमा तुला राशि में है, यानी आपके लग्न में बैठे हुए हैं। 13 मार्च की बात करते हैं। कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि, स्वाति नक्षत्र, और देखिए चतुर्थी तिथि सुबह आठ बजकर पचास मिनट तक है, उसके बाद पंचमी तिथि लग जाएगी। व्याघात नाम का योग बन रहा है, शुक्रवार का ये दिन है। सूर्य कुंभ राशि में है और चंद्रमा तुला राशि में है। तो ये थी ग्रहों और नक्षत्रों की स्थिति। इसी के आधार पर हम जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। दोस्तों, ये चंद्र राशि पर आधारित है और चंद्रमा की देखिए हम बात करें तो चंद्रमा आपके लगन में बैठे हुए हैं, यानी तुला राशि से ही गोचर कर रहे हैं चंद्रमा, और लगन में बैठकर चंद्रमा अच्छी स्थिति में है, क्योंकि एक तो जो लगन में चंद्रमा है ये किसी भी पाप ग्रह के संपर्क में नहीं है, जिससे इनका पूरा जो प्रभाव है वो आपको देखने को मिलेगा। और जो पहला भाव होता है वो होता है हमारे व्यक्तित्व का भाव, हमारे मान सम्मान को बढ़ाने का भाव। तो यहाँ चंद्रमा अच्छे हैं और चंद्रमा अच्छे भाव में बैठकर आपके लिए बहुत ही अच्छी स्थितियों का निर्माण कर रहे हैं। तो इससे देखिए, अगर आपको कोई परेशानी थी, आपको कोई रोग से परेशानी थी, आप स्वास्थ्य खराब चल रहा था, तो उसमें अब आपको जो परेशानी थी वो दूर होती हुई दिखाई देगी। और जो काम आपके अटक गए थे, यानी आप पूरे नहीं हो पा रहे थे और आप टेंशन में थे किसी काम को लेकर, वो काम आपके पूरे हो सकते हैं। इसके अलावा आप अगर पूरा दिन बैठकर काम करते हैं, कंप्यूटर के सामने काम करते हैं, तो ये समय होगा कि आपको कुछ दर्द संबंधी परेशानी हो सकती है, तो उसका ज़रूर आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। यह आपको समय समय पर आराम करने की आवश्यकता ज़रूर होगी। लेकिन लगन भाव के चंद्रमा आपको मानसिक रूप से और आपके व्यक्तित्व को काफ़ी निखारने वाले हैं।
आप इस समय अपने परिवार की सभी जिम्मेदारियों को पूरा करने में सफल रहेंगे। पूरे दिन आपका मन प्रसन्न रहेगा। और देखिए, जो इस राशि के जो कारोबारी हैं, जो बिजनेसमैन हैं, वो इस समय कोई बड़ी डील फाइनल कर सकते हैं। उनको कोई बड़ी डील हो सकती है, कोई ऐसा ऑफर आ सकता है जो कि बहुत अच्छा रहेगा, उसके योग बने हुए हैं। अविवाहित लोगों की बात करें तो अविवाहित लोगों के लिए विवाह के बड़े अच्छे योग बन रहे हैं। अगर आपकी संतान अविवाहित है तो उसके लिए अच्छे विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं, जिसे देखकर आपके लिए बहुत अच्छा होगा और ये प्रस्ताव जो होंगे वो भी अच्छे होंगे, तो बात यहाँ बन सकती है। देखिए, लव मेट्स की अगर बात करें तो लव मेट्स अगर अपनी प्रेम जीवन को शादी में परिवर्तित करना चाहते हैं तो आप अपने घर पर अपनी शादी की बात की शुरुआत ज़रूर करें। हो सकता है बात बन जाए इस समय। तो अच्छा पल तो देखिए अच्छे हैं, नक्षत्र अच्छे हैं, जीवन साथी के साथ खुशी के पल बिताने के मौके आपको मिलने वाले हैं। स्थितियां मजबूत दिखाई दे रही हैं, कुछ अच्छे समाचार भी मिलेंगे और अपने कार्यस्थल पर आप हर नए दायित्व को पूरा भी कर पाएंगे। इस समय कुछ मेहमान भी आपके परिवार में आ सकते हैं, जिससे घर में सुख शांति रहेगी। व्यवसायी तौर पर देखें तो ये जो समय होगा काफ़ी बिजी भी रहने वाला है, यानी आप अपने कामों में काफ़ी बिजी रहेंगे, व्यस्तता से भरा रहेगा, काम का दबाव भी रहेगा, लेकिन आप उस काम को समय से पूरा कर पाएंगे जो आपके व्यक्तित्व में निखार करेगा। इस समय आप अपने ऊपर भी ध्यान देंगे, अपने सजने संवरने पर, अपनी हर जो आपका व्यक्तित्व है, जो आपके व्यक्तित्व को दर्शाता है, और हर उस हर चीज़ पर आप ध्यान देंगे। आप कैसे दिखते हैं, आप कैसे बोलते हैं, या आप खुद को कैसे सजा संवार कर रख सकते हैं, तो व्यक्तित्व में काफ़ी परिवर्तन देखने को मिलेगा। अपने ऊपर कुछ खर्चा भी करने का योग है। हो सकता है आपको कहीं जाना भी पड़े अपने किसी रिश्तेदार के यहाँ, तो समय जो है वो काफ़ी अनुकूल है और ये समय ऐसा होगा कि आप खुद को व्यक्तिगत तौर पर काफ़ी मजबूत पाएंगे और व्यावसायिक जीवन में भी आप संतुलन बनाए रखने की पूरी कोशिश करेंगे और रख भी पाएंगे। तो इसमें तो देखिए आनंद पल बिताने की तरफ ही इशारा कर रहा है कि आप आनंदपूर्वक इन दो दिनों को बिताने वाले हैं। अपने परिवार के साथ भी वक्त गुजारेंगे जो आपको काफ़ी खुशी देगा और उनकी चाहत और इज्जत आपको देखकर फूल ही नहीं समाएंगे। तो इस समय का एक तो आनंद आप ज़रूर लें और आपको लगेगा कि इस समय जो चीज़ें हैं वो आपके अनुसार ही हैं, सब कुछ आपके नियंत्रण में चल रहा है, आप अपनी जिम्मेदारियों को अच्छी तरह से निभा रहे हैं। तो इस तरह से सभी को चलने दें और सब कुछ आपके हक में है, समझदारी इसी में है। आप अपनी बातों का ध्यान रखें और अगर आप किसी प्रोजेक्ट पर काम करने जा रहे हैं तो उस प्रोजेक्ट को आप बहुत फ़ायदेमंद समझ रहे हैं तो हो सकता है कि वो उतना फ़ायदेमंद ना हो, इसलिए एक बार अच्छी तरह से जांच परख ज़रूर लें। देखिए, जो आ, जो बेरोज़गार लोग हैं उनके लिए इस समय है कि आप अपने काम पर ज़्यादा ध्यान दें, यानी आप अगर बेरोज़गार हैं तो अपने नौकरी की तलाश आप जारी रखें, क्योंकि यहाँ जो नक्षत्र है वो कुछ ऐसे हैं कि अगर आप इन दिनों में प्रयास करते हैं तो आपको सफलता मिल सकती है। बिना प्रयास किए तो सफलता नहीं मिलेगी, इसीलिए आप प्रयास ज़रूर करें, कुछ ना कुछ आपके लायक काम आपको ज़रूर मिलेगा। और जो कुछ अपना नया स्टार्टअप करना चाहते हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, उनके लिए भी अच्छा समय है आप, क्योंकि देखिए व्यक्तित्व को निखारने वाला ये समय है। और व्यक्तित्व निखरेगा यानी व्यक्तित्व आपका ऐसा होगा जो दूसरों के सामने, दूसरों के ऊपर असर छोड़ेगा। तो अगर स्टार्टअप करना चाहते हैं और किसी से बात करनी है तो ज़रूर जाएं। विचार आपके अच्छे होंगे, बातें अच्छी होंगी और उनका प्रभाव सामने वाले व्यक्ति पर भी अच्छा होगा। तो ज़रूर आप इस सिलसिले में सामने वाले व्यक्ति से बात ज़रूर करें, आगे बढ़ाने के लिए खुद को उनके सामने पेश ज़रूर करें। और अगर किसी आप उद्योग धंधे से जुड़े हैं जहां कल्पनाओं और उम्मीदों पर काम होता है तो बहुत अच्छा लाभ वाला दिन है। लेखकों के लिए बहुत अच्छा लाभ वाला दिन है, रचनात्मक कलात्मक वाले लोगों के लिए। आपको अपने व्यापार की तरक्की या कंपनी को आगे बढ़ाने का मौका मिल सकता है, तो कोई बड़ा फायदा होने का योग है। और ऐसे मौके पर लाभ के और भी कई रास्ते खुल जाते हैं। जब आपको कहीं से सम्मान मिले या आपका काम तेज़ी से चले तो देखिए अपने आप ही एक दो ऐसे मौके या ऐसे रास्ते खुल जाते हैं जहां से आप और इनकम कर सकते हैं। तो ऐसी चीज़ों का, सभी चीज़ों का ऐसी का फ़ायदा उठाने से ना चूके, हर जगह आप ज़रूर फ़ायदा उठाएं। प्यार की दुनिया अच्छी रहेगी, लव लाइफ अच्छी रहेगी। और अगर आपको पिछले दिनों में किसी ने धोखा दिया है तो उसके बारे में दोबारा ना सोचें, जिसको लेकर आप टेंशन में रहें, तो उसको आप दिमाग से निकाल दें तो अच्छा रहेगा। आगे बढ़ें, पीछे की बातों को ज़्यादा ध्यान ना दें। और आप खुद को कैसे संभाल सकते हैं ये आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। आप अपने लिए खुद को संभालने वाले व्यक्ति भी हैं। स्वास्थ्य की बात करते हैं। आज आप मानसिक और शारीरिक दोनों ही तरीकों से खुद को अच्छा महसूस करेंगे। व्यक्तित्व में निखार आएगा, व्यक्तित्व में निखार आएगा तो आप खुद को स्वस्थ भी महसूस करेंगे और तरोताज़ा भी महसूस करेंगे। लेकिन फिर भी जो काम है उसकी अधिकता रहेगी तो उसके लिए आप समय समय पर आराम ज़रूर करते रहें। जिम जाते हैं तो जाना ना छोड़ें, ज़रूर जाएं, क्योंकि वहाँ जाकर आपके अंदर कॉन्फिडेंट आता है, कॉन्फिडेंस आता है, आप खुद को ऊर्जावान महसूस करते हैं। तो ऐसी जगहों पर आपको ज़रूर जाते रहना चाहिए। विद्यार्थियों की देखिए बात करते हैं तो विद्यार्थियों के लिए इस समय सही यानी अच्छे योग हैं, आप अपनी पढ़ाई पर फोकस कर पाएंगे। लेकिन देखिए यहाँ आपका मन जो है वो भटक सकता है इधर उधर की बातों पे, यानी ये जो समय होगा आप किसी उलझन में हो सकते हैं जिसकी जो आपकी पढ़ाई पर असर डालेगा। तो उन चीज़ों को अपने दिमाग से बाहर करें और समय है जो पढ़ाई के लिए है उसी पर ध्यान दें तो अच्छा रहेगा। बाकी चीज़ों के लिए समय आप बाद में निकाल सकते हैं।
और देखिए, एक चीज़ का ध्यान रखें, इन दो दिनों में हनुमान चालीसा का पाठ आप ज़रूर करें, वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। इससे आपको समस्याओं का हल निकलता हुआ दिखाई देगा। तो हनुमान चालीसा का पाठ आप ज़रूर करें, या फिर आप एक काम कर सकते हैं, शुक्रवार का दिन है, शुक्रवार के दिन आप संतोषी माता की पूजा ज़रूर करें और किसी कन्या को कुछ छोटा सा भेंट आप ज़रूर दें। कुछ बुक्स दे सकते हैं या कुछ भी आप भेंट में दे सकते हैं जो आपके लिए अनुकूल रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।